Hello everyone, welcome to my channel. आज मैं आप लोग के साथ शेयर कर रही हूँ कुछ न्यू एंड यूनिक रेसिपी, जो कि ये कटहल बोलते हैं और इंग्लिश में इसका नाम जैक फ्रूट है। तो बहुत ही टेस्टी लगता है। तो इस तरीके से आप लोग बना करके ज़रूर ट्राई करना और बताना मुझे कमेंट में कि इसका रेसिपी और आपको मेथड कैसा लगा। तो सो गाइस आइए देखते हैं किस तरीके से हम बनाते हैं। तो ये देखिए मैंने कटहल को क्या किया, अच्छे तरीके से कट कर लिया। उसके बाद मैं इसे बॉयल कर ली हूँ। तो ये बॉयल करने से थोड़ा सा गल जाता है और बहुत ही अच्छा होता है। उसके बाद मैं खड़े मसाले ली हूँ, जो कि बड़ी इलायची और छोटी इलायची, लौंग और जीरा, दालचीनी, मिर्च और तेज़पात। और उसके बाद मैंने कुकर में बनाया है, इसे तेल डाल दिया है। तेल डालने के बाद ये सारे खड़े मसाले को अच्छे तरीके से कूट लीजिए। कूटने का टेस्ट बहुत ही अच्छा आता है। और उसके बाद मैंने तड़का दे दिया है इसका। और उसके बाद मैंने लहसुन का तड़का दे दिया है। लहसुन का तड़का देने से बहुत ही अच्छा होता है। इसे और थोड़ा सा ब्राउन होने दीजिए लहसुन को। उसके बाद आप प्याज डालिए। तो प्याज डालने के बाद आप कटहल के हिसाब से प्याज डालिए, क्योंकि प्याज से ही ग्रेवी बनता है और बहुत ही टेस्टी बनता है गाइस। आप लोग इस मेथड से बनाइए और मुझे ज़रूर बताना आप लोग का कैसा कटहल बना है। तो ये मैं थोड़ा सा कटहल को फ्राई भी करूँगी, क्योंकि फ्राई करने से टेस्ट बहुत ही अच्छा होता है। तो मैं फ्राई कर ली हूँ। तो और प्याज मैंने भून लिया हुआ है, जो कि मैं आ, कुछ लोग होते हैं कि डायरेक्ट प्याज डाल के नमक डाल के एक स्टीम लगा करके प्याज को गला देते, तो वो टेस्ट सब्जी में नहीं आता है। जो कि आप भूनते रहिए, भून के ही प्याज को गलाइए, बहुत ही टेस्ट अच्छा आता है। फिर उसके बाद मैंने हरे धनिया को डाल दिया और ये हमारा कटहल फ्राई हो चुका है और बहुत ही टेस्टी सब्जी बना हुआ था। आप लोग ज़रूर इस तरीके से ट्राई करना। फिर मैंने डाला है टमाटर। टमाटर को आप स्किप भी कर सकते हैं, कुछ लोग डालते हैं कुछ लोग नहीं डालते हैं, तो मैंने डाला हुआ है। फिर मैंने कुछ मसाले डाले हैं, हल्दी है, ज़ीरा पाउडर है और इसमें मैंने गरम मसाला भी ऐड किया है, क्योंकि गरम मसाला ये मेरा सीक्रेट मसाला है जो हम घर पे बनाते हैं और रेडी करते हैं। और उसके बाद मैंने हींग डाला है, क्योंकि हींग जो डालने से होता है ना सब्जी जो डाइजेशन बहुत अच्छा होता है। फिर मैंने थोड़ा सा कश्मीरी लाल मिर्च डाला, जो कि कलर इससे बहुत ही अच्छा आता है। और थोड़ा सा मैंने डाला है एक छोटी चम्मच जीरा पाउडर। इसे दो मिनट के लिए मसाले को भून लीजिए। और देखिए प्याज बहुत ही अच्छे तरीके से गल चुका है और बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है आता है, जो कि बहुत लोग गला देते हैं। जैसे मैंने बताया ना कि प्याज को डायरेक्ट नमक डाल के एक स्टीम लगा करके वो टेस्ट नहीं आता। इस तरीके से आप लोग बना करके ज़रूर ट्राई करना। और नमक मैंने डाला है लास्ट में, जो कि नमक तुरंत नहीं डालना चाहिए। नमक सारे मसाले को भूनने के बाद नमक डाल दीजिए और कटहल को डाल के आप पूरा मिक्स कर लीजिए। ये देखिए कितना अच्छा कलर भी आया, बहुत ही टेस्टी है। और फिर उसके बाद मैंने डाला है पानी। पानी आप अपने अनुसार डाल लीजिए, क्योंकि आपको ग्रेवी ज़्यादा चाहिए कि कम चाहिए, आप अपने हिसाब से पानी आप डाल सकते हैं और उसके बाद आप स्टीम लगा दीजिए। आपके आप चार से पाँच स्टीम लगाइए, उसके बाद हमारा कटहल बन के रेडी हो गया है। देखिए कितना लाजवाब लग रहा है। उसके ऊपर से मैं फ्लेवर के लिए धनिया डाला है और धनिया तो मतलब कॉमन है, डाल सकते हैं, नहीं भी डाल सकते आपको अच्छा लगे तो। तो सो गाइज़ मेरा कटहल बन के रेडी हो चुका है। तो आप लोगों को कैसा लगा हमारा रेसिपी ज़रूर बताना मुझे कमेंट में। और जो कोई भी देख रहा है मेरा चैनल, अगर लाइक से सब्सक्राइब नहीं किया तो प्लीज़ गाइज़ जल्दी से सब्सक्राइब।